ज़रूरत पड़ने पर अपने ही काम आते हैं। दवाइयाँ और ज़रूरी सामान अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से ही मंगवाएं। लोकल को सपोर्ट करें, डाउनलोड करें आयु ऐप, सबसे तेज़, सबसे भरोसेमंद।
Nahargarh biological park वन्य जीवों का कब्रिस्तान बनता जा रहा है। अनट्रेंड वन्य जीव चिकित्सक, प्रशासनिक लापरवाही और मॉनिटरिंग की कमी ने तेरह महीने में ही आठ शेर और बाघ हमसे छीन लिए हैं। आखिर क्या है इसके पीछे की असल वजह, इस रिपोर्ट में आप देखें।
जयपुर का nahargarh biological park वन्यजीवों की कब्रगाह बनता जा रहा है। ये हम नहीं कह रहे, बल्कि तेरह महीनों में बायोलॉजिकल पार्क में हुए वन्यजीवों की मौत के आंकड़े ये बयां कर रहे हैं। उन्नीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को केनाइल डिस्टेम्पर से सुजैन शेरनी की मौत हुई। इक्कीस सितंबर को इसी बीमारी से रिद्धि बाघिन की मौत हुई। सत्ताईस सितंबर को इसी बीमारी से सफेद बाघिन सीता की मौत हो गई। तो दस जून दो हज़ार बीस को लेप्टोस्पायरोसिस से रुद्र बाघ की मौत हुई। ग्यारह जून को इसी बीमारी से शेर सिद्धार्थ की मौत हुई। चार अगस्त को इसी बीमारी से सफेद बाघ राजा मारा गया। अठारह अक्टूबर को कार्डियक अरेस्ट आने से शेर कैलाश की मौत हो गई। तो तीन नवंबर दो हज़ार बीस को लेप्टोस्पायरोसिस से शेर तेजस की जान चली गई। इन वन्यजीवों की मौत के बाद जांच में केनाइन डिस्टेम्पर और लेप्टोस्पायरोसिस वायरस का पता चला, जो चूहों और नेवलों के यूरिन से फैलता है। लेकिन इसके बावजूद चूहों और नेवलों की रोकथाम के लिए कदम नहीं उठाए गए। हालांकि कई बिग कैट्स की मौत के बाद सभी बाघ, शेर और लेपर्ड के ब्लड सैंपल लिए गए, जिसमें बाघ और शेर की किडनी खराब मिली। क्रिएटिन लेवल तीन दशमलव पाँच से चार तक पाया गया, तो भी बायोलॉजिकल पार्क प्रशासन लापरवाह बना रहा और महज एक एक्सपर्ट डॉक्टर की सलाह पर ही इन बिग कैट्स को दवाएं दी गई। ऐसे में वन्य जीवों की लगातार मौत के पीछे शुरुआती तौर पर मॉनिटरिंग और एक्सपर्ट्स की कमी को वजह माना जा रहा है। इसी बीच अब शेर तेजस ने दम तोड़ दिया है। Nahargarh biological park के सहायक वन संरक्षक जगदीश गुप्ता कह रहे हैं, मेडिकल बोर्ड ने तेजस की मौत के कारण भी लेप्टोस्पायरोसिस बताया है, लेकिन वायरस को फैलने से रोकने के लिए चूहों और नेवलों की रोकथाम क्यों नहीं की जा रही, इसका जवाब कोई नहीं दे पाया। लिहाजा इससे वन विभाग की कार्यशैली पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं। वहीं वन्यजीव प्रेमियों को पार्क में बचे दो शेर और तीन बाघों की सुरक्षा की चिंता सता रही है। Nirmal Tiwari, First India News, Jaipur.